कोरोना संक्रमण के मद्देनजर बिहार में सभी स्कूल कॉलेजों को बंद कर दिया गया था। वहीं बिहार में कोरोना की धीमी रफ्तार के बाद स्कूल खोलने की आवाज़ें भी उठने लगी है। दसवीं से ऊपर के स्कूल कॉलेज पहले ही पचास प्रतिशत क्षमता के साथ खोलने की इजाज़त दे दी गई है। अब बारी छोटी स्कूलों की है। ऐसे में गुरुवार को बच्चों के स्कूल खोले जाने के सवाल पर शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने कहा कि छह अगस्त तक प्रतिबंध लगा हुआ है। अभी ग्यारहवीं बारहवीं महाविद्यालय स्तर की कक्षाएं चल रही हैं। छह अगस्त से पहले क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में ये तय होगा कि बच्चों के स्कूल कब से खुलेंगे या नहीं खुलेंगे। इसके साथ ही शिक्षा मंत्री ने आगे कहा कि सरकार और शिक्षा विभाग की मंशा है कि विद्यालय खुलना चाहिए। कहा कि लगातार विद्यालय बंद रहने से छात्रों पर इसका कुप्रभाव पड़ रहा है।
छह तारीख तो सीमित प्रतिबंध जारी है सरकार के निर्णय के हिसाब से, और आप सब को मालूम है कि छह तारीख से पहले जो इसके लिए अधिकृत बॉडी है क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप, जो उच्च अधिकारियों की कमेटी होती है और फिर माननीय मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में बैठक होती है, मुख्य रूप से उसी में निर्णय लिया जाता है। उस समय तक जब बैठक होती है उस समय तक की कोरोना की स्थिति की समीक्षा करते हुए, तो आज तो हम लोग बाईस तारीख की बात कर रहे हैं, छह तारीख तक है, उसके पहले बैठक होगी। लेकिन हम विभाग की तरफ से आप लोगों के माध्यम से बिहार के लोगों को कहना चाहते हैं कि सरकार भी और विशेष रूप से शिक्षा विभाग, हमारी पूरी मंशा है कि विद्यालय खुलने चाहिए। हम चाहते हैं कि हमारे विद्यालय खुले, क्योंकि लगातार विद्यालय बंद रहने से छात्रों पर इसका कुप्रभाव पड़ता है।
इसके साथ ही उन्होंने कहा कि कोरोना की स्थिति समय समय पर बदल रही है। डॉक्टरों और वैज्ञानिकों का आकलन भी बदलता रहता है। आई सी एम आर की तरफ से बुधवार को बताया गया कि बच्चे वयस्क से ज़्यादा सुरक्षित हैं। अभी तो सब कुछ ट्राई एंड एरर बेसिस पर चल रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि हम तो यही कहेंगे कि सभी लोग ईश्वर से मनाएं कि कोरोना को नियंत्रित रखें। कोरोना और ज़्यादा नियंत्रित हो जाएगा तो हम लोग स्कूल खोलने की इच्छा रखते हैं।
वैसे एक थोड़ा उत्साहजनक समाचार अभी हम लोगों ने कल देखा है आई सी एम आर का, कि आमतौर पर उन्होंने कहा है, लेकिन ये आकलन सबसे बड़ी चीज है कि समय समय पर बदलते रहता है। आज जो आकलन देखते हैं वैज्ञानिकों या चिकित्सकों का, कल होके देखते हैं उससे कुछ अलग चीजें आ गई हैं।
तो कल जो आई सी एम आर के तरफ से बताया गया है कि जितना साठ सत्तर प्रतिशत लोगों में एंटीबॉडी बन चुका है, फिर या बच्चे वयस्कों से ज़्यादा सुरक्षित है, एक ये भी है, मतलब उनकी स्टडी आई है। लेकिन सवाल है कि अभी तो सब कुछ ट्रायल एंड एरर बेसिस पे चलता है। अगर हम तो यही कहेंगे कि हम लोग सब लोग मिल के ईश्वर से मनाएं कि इस कोरोना को नियंत्रित रखें, स्थिति में और ज़्यादा बेहतरी आए और ज़्यादा कोरोना नियंत्रित हो जाए, तो हम लोग विद्यालय खोलने की इच्छा रखते हैं और खोलना भी चाहिए।
शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने कहा कि कोरोना के थर्ड वेव आने की बात भी कही जा रही है। कभी कहा जाता है कि वह जरूर आएगा, कभी खबर आती है कि केरल में आ गया है, महाराष्ट्र में आ गया है। इससे संशय और अजीबोगरीब स्थिति हो जाती है। इच्छा रहते हुए भी हम सभी आशंकित और आतंकित हो जाते हैं। कोरोना नियंत्रित रह गया तो हम जल्द से जल्द स्कूल खोलेंगे।
और विशेष रूप से जो शुरुआती प्राथमिक या मध्य विद्यालय तक के छात्र होते हैं, जो विद्यालय में सिर्फ पाठ ही नहीं पढ़ते हैं, बहुत चीजें सीखते हैं, तो वो अगर लगातार पिछले साल डेढ़ साल से जैसे लगातार विद्यालय बंद चल रहे हैं, ये बहुत ही एक तरह से समझिए अलार्मिंग स्थिति होती है, विषम परिस्थिति होती है कि बच्चे कहीं पढ़ाई से तो विमुख नहीं हो जाए। इसलिए हम लोग उत्कट इच्छा रखते हैं कि हमारे विद्यालय खुले। वहीं लेकिन आपने देखा है कि हम लोग विद्यालय खोल के बच्चों को शिक्षा देना चाहते हैं, लेकिन उनके स्वास्थ्य या उनकी जिंदगी को जोखिम में डालकर तो शिक्षा देने की बात नहीं सोची जा सकती है। और जिस ढंग से अभी जो सेकेंड वेव आया था, थर्ड वेव की भी बात चल ही रही है। कभी कभी किसी दिन आ जाता है कि नहीं, आना अवश्यंभावी है, इमिनेंट है, आ ही रहा है। कभी होता है केरल में आ गया, कभी महाराष्ट्र में आ गया। तो इससे संशय और बड़ा ही मतलब समझिए कि अजीबोगरीब स्थिति होती है जब इच्छा रहते हुए कोई निर्णय लेने में हम लोग आशंकित और आतंकित हो जाते हैं। इसलिए अभी देखिए और सब लोग मनाइए कि कोरोना नियंत्रित रह गया तो हम लोग निश्चित रूप से विद्यालयों को जल्द से जल्द खोलना चाहते हैं। इसी क्रम में जो प्लस टू यानी ग्यारहवीं बारहवीं और हमारे महाविद्यालय विश्वविद्यालय स्तर की कक्षाएं प्रारंभ हो गई हैं, उसमें भी पचास परसेंट अटेंडेंस के साथ चल रहा है।